Good morning children, आज transition में हम क्या पढ़ेंगे? Can anybody guess? कोई guess कर पाएगा कि आज हम transition में क्या पढ़ेंगे? चलिए बताईए आज हम क्या पढ़ेंगे? नहीं पता? No problem, let me tell you. आज transition में हम पढ़ेंगे verbs. कहां से कहां तक? 31 से 50 तक. कहां से कहां तक पढ़ेंगे? 31 to 50. इन में से 31 to 40 हम अल्वेडी पढ़ चुके हैं. तो उनको हम पहले revise करेंगे, उसके बाद 41 to 50 verbs को याद करेंगे English और Hindi में, फिर उसके या उनके मतलब को समझेंगे. So, let's start it. मेरे साथ साथ बोलिए, कलर रंग भरना, कॉम कंगी करना, कम आना, कंप्लीट पूरा करना, कंडेंस गाडा करना, कंटेन अपने में रखना, कनवर्स बातचीत करना, कुक पकाना, कूल थंडा करना, करेक्ट सही करना, एक बार फिर से पढ़ें, चलिए मेरे साथ साथ बोलिए, एक बार फिर से बोलेंगे हम लोग, कलर रंगहरना, कॉम कंगी करना, कम आना, कंप्लीट पूरा करना, कंडेंस काडा करना, कंटेन अपने में रखना, कनवर्स बातचीत करना, कुक पकाना, कूल थंडा करना, और करेक्ट सही करना, तो ये थे हमारे 31 to 40 वर्ब्स, जो हमने लास्ट क्लास में याद किये थे, तो चलिए अब हम आगे के वर्ब्स को देखते हैं, उनकी इंग्लिश और हिंदी, फिर से बार में उनके मतलब को भी समझेंगे, कफ खासना, C-O-U-G-H, कफ खासना, इसे क्या प्रणाउस करते हैं, कफ, कफ खासना, Next is, काउंट, C-O-U-N-T, काउंट, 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 क्रॉस, क्रॉस, पार करना, C-R-O, double S, क्रॉस, क्रॉस, पार करना, क्रॉस, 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 क्रॉस C-U-R-E Cure Cure मतलब क्या होता है? इलाज करना Cut, काटना C-U-T, कट Cut मतलब काटना C-U-T, कट Cut मतलब काटना Next is Damage Damage, Nust करना D-A-M-A-G-E Damage, Damage, Nust करना D-A-M-A-G-E Damage, Damage, Nust करना और आज का last है हमारा Dance Dance, Náčना D-A-N-C-E Dance Dance मतलब नाचना तो चलिए पहले इन सारे verbs को एक बार revise कर लेते हैं कफ, खासना Count, गिनना Cover, ढकना Cross, पार करना Crush, कुचलना Cry, चिलाना Cure, इलाज करना Cut, काचना Damage, Nust करना Dance, नाचना अब चलिए इनके मतलब को समझते हैं पहला है हमारा कफ, मतलब खासना जैसे कि आपको खासी होती है, तो आप खासते हैं Simple सा मीनिंग है, जब आप खासते हैं, आपके गले को साफ करते हैं या खासते हैं, इट मीन्स कफ Next is Count, जिसका मतलब होता है गिनना किसी भी चीज के नंबर को जानना जैसे कि अगर आपके बॉक्स में, पैंसल बॉक्स में कुछ पैंसल्स रखी हैं और कोई आप से पूछे, इसमें कितनी पैंसल्स हैं, तो आप कैसे बताओगे पहले आपको उन पैंसल्स को काउंट करना पड़ेगा, गिनना पड़ेगा वन, टू, थ्री करके, तो इसको बोलते हैं काउंट, अब काउंट हम किसी भी चीज को कर सकते हैं काउंट हम मनी को करते हैं, काउंट हम पैंसल्स को कर सकते हैं जो भी चीज countable होती है, countable noun जो आपने पड़े थे, जो भी चीज countable होती है, उसको count कर सकते है, next is cover, cover means ढखना, जैसे कि आप लोग अपने notebook को cover के साथ cover करते हैं, या अपनी body को कपड़ों के साथ cover करते हैं, तो इसको क्या बोलते हैं, कि we covered our body, हमने अपनी body को ढख लिया है, बाइक है, स्कूटी है, कार है, उसको पापा उसके cover के साथ ढख देते हैं, मतलब एक कपड़ा लेते हैं और उसको ढख देते हैं, तब हम बोलते हैं कि ये चीज cover हो गई, next is cross, मतलब पार करना, अब cross मतलब पार करना ऐसा भी हो सकता है, जैसे कि कोई है swimmer है, उसको नदी cross करनी है, तो वो एक तरफ से दूसरी तरफ जाते हैं, तब हम बोलते हैं कि उसने river को cross कर लिया, या फिर आप road पर चल रहे हैं, और आप road के एक side पर हैं और आपको दूसरी side पर जाना है, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, you have to cross the road, आपको सड़क पर, पार करके सड़क के दूसरी तरफ जाना होगा, इसको बोलते हैं cross, अगला है crush, what does it mean, crush मतलब होता है कुचलना, जैसे कि जब आप कोई थंडा पीते हैं, कोई पोल्डरिंग पीते हैं, तो उसमें ice को crush करके डालते हैं, मतलब बिलकुल कूट के, बिलकुल महीन महीन करके, तो उसको ब इसको बोलते हैं crush करना, अगला है cry, मतलब चिलना, इसका मतलब क्या होता है, cry मतलब होता है, चिलना, इसका मतलब यह होता है, कि जोर जोर से रोना, एक होता है वीप, जो आप आगे पढ़ेंगे, तो वो होता है धीमे धीमे रोना, और cry मतलब चिलना, मतलब भी रोना ही हो प्याप पर चिलाना मतलब रोने से ही है उची आवाज में अगला है क्योर मतलब इलाज करना जब हमारे लग जाती है या हम बीमार हो जाते हैं तो हम कहां जाते हैं हम जाते हैं डॉक्टर के पास और डॉक्टर हमारा इलाज कर देता है ही क्योर सस वो हमारा इलाज करता है हमे में आई गया होगा किसी भी चीज को काटना जैसे कि कोई फ्रूट ले लो कोई वेजिटेबल ले लो उसको अगर हम नाइक से काटेंगे इसको क्या बोलते हैं डैमेज कर दिया या फिर फ्लड आया या निकि बार आई तो भी क्या होता है काफी डैमेज होता है, काफी चीजे नस्ट हो जाती है, तब इसको बोलते हैं डैमेज, और लास्ट है डान्स, इसको भी आप अच्छे से जानते हैं, जब हम किसी सौंग पर अपने डान्स करते हैं, तो हम इससे बोलते हैं कि हम डान्स कर रहे हैं, हम नाच रहे हैं, it means so simple है कि डान्स करना है, तो ये थे आपके, क्या, 31 to 50 verbs, जो आपको अपनी फेयर नोट बुक पर करने हैं, पूरे 20 verbs मुझे एक साथ ही चाहिए, 31 to 50, एक भी वर्ब आगे पीछे नहीं होना चाहिए, ओके, गुडबाई, हैव नाइस डे,